लेकिन Dileep तो अभी है नहीं आंदोलन में, वो तो खुद जो है सो इलाज कराने जो है सो सोशल मीडिया से जो जानकारी मिल रही है कि वो उसके जैसा नेतृत्व करने वाला अभी इस आंदोलन में कोई दूसरा व्यक्ति नहीं।
हाँ। हाँ, हाँ।
लेकिन जो उसकी भूमिका देखने सुनने को मिलता है उससे लगता है कि वो एक ईमानदार जो है सो आंदोलनकारी है। तो यही वजह आप सोचिए कि नौ लाख छात्र और नौ लाख छात्र है जो है सो आपको बीएसएससी में अप्लीकेंट है।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Live nation7 में आपका स्वागत है। मैं shadab mallick. Bihar कर्मचारी चयन आयोग द्वारा तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा पीटी की ली गई, मगर प्रश्न पत्र लीक होने के कारण जो तीन सीटिंग में परीक्षा हुई थी उसमें से एक सीटिंग की परीक्षा कैंसिल कर दी गई, मगर अभ्यर्थियों द्वारा लगातार आवाज़ उठाया गया और अब भी अभ्यर्थी आंदोलन की बात कर रहे हैं। यहाँ तक कि 30 जनवरी को फिर आंदोलन करने की बात कुछ अभ्यर्थियों द्वारा कही जा रही है। सोशल मीडिया पर ये ट्रेंड भी चल रहा है, मगर अभी आयोग की तरफ से कोई ऐसी खबर नहीं आ रही है। लड़कों में उहापोह है, क्या करें, पीटी की तैयारी करें या मेंस के लिए अब खुद को तैयार करें, क्या हो रहा है, क्या होना चाहिए, हम चर्चा कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं Sameer sir. Sir, live nation7 में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, जिस तरह की स्थिति बनी हुई है, अभ्यर्थी लगातार आंदोलन भी कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं, सरकार से मांग कर रहे हैं, आयोग से मांग कर रहे हैं, मगर कोई स्पष्ट बात आ नहीं पा रही है सामने। एक सीटिंग को कैंसिल तो कर दिया गया, मगर बाकी जो दो सीटिंग है वो अभी तक उस पर कुछ क्लियर नहीं हो पाया। ऐसे में लड़कों में अब ये कंफ्यूजन है कि वो आंदोलन के लिए भी उतर रहे हैं सड़क पर, दूसरी तरफ कहीं ना कहीं दिल में ये भी डर है कि क्या बाकी दो सीटिंग नहीं होगा, कैंसिल नहीं होगा तो फिर एक सीटिंग जो कैंसिल हुआ है उनके में और इन दो में दोनों में डिफरेंस हो जाएगा, क्योंकि उन्हें दो महीना का और जितना दिन का समय दिया में परीक्षा होती है उतना समय अधिक मिल जाएगा। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या लग रहा है सर, बतौर एक शिक्षक के क्या होना चाहिए और क्या कंफ्यूजन में है लड़के?
नखरे वाला बेटा हो या डाइटिंग वाली बेटी, डायबिटिक दादाजी हो या वेजिटेरियन मामा जी, सबको मिलेगा उनकी पसंद का खाना, बस एक क्लिक पर।
Download Rail Restaurant app and get tasty foods on your seat.
देखिए जो है पहले भी बार बार हम लोग कहते रहे हैं कि एग्ज़ाम तो कैंसिल हो, हो होना चाहिए, दूसरा और तीसरा पाली का भी। लेकिन जो है Bihar सरकार और ख़ास करके जो आयोग है, कर्मचारी चयन आयोग, उसकी स्थिति को देखते हुए लग रहा है अब कि शायद जो है अब दूसरी और तीसरी पाली का एग्ज़ाम जो है आपको कैंसिल नहीं होगा। तो ऐसी
मगर सर अभी भी लड़के तो आंदोलन कर रहे हैं, अभी तीस जनवरी को फिर बात सोशल मीडिया पर दिख रही है कि वो लोग फिर आंदोलन करेंगे।
देखिए आंदोलन जो होगा, अब पहले की इसके पहले जो आंदोलन हुआ, खास करके चार जनवरी को ना हुआ था, चार जनवरी जैसा बड़ा आंदोलन तो अभी अब नहीं लगता है कि हो पाएगा।
चार जनवरी, जी जी। हाँ।
और जो है नेतृत्व भी कोई एक उभर करके सामने नहीं आया है। और जो है
वैसे Dileep Dileep ने तो लगातार आवाज़ उठाई, अभी थोड़ा अस्वस्थ हैं, मगर सड़क पर भी उतरे लोग।
हाँ, सड़क पर उतरे, लेकिन Dileep तो अभी है नहीं आंदोलन में, वो तो खुद जो है सो इलाज कराने जो है सो सोशल मीडिया से जो जानकारी मिल रही है कि वो दिल्ली में है।
हाँ। हाँ हाँ। जी।
तो दिल्ली में है तो जाहिर सी बात है कि उसके जैसा नेतृत्व करने वाला अभी इस आंदोलन में कोई दूसरा व्यक्ति नहीं है। उसकी जो लोकप्रियता है वो बहुत सारे छात्रों के बीच काफ़ी अच्छी है।
और कई बार मतलब सफल आंदोलन भी रहा है और Dileep द्वारा जो
और और कई बार जो है वो आंदोलन किया है, आप देखा है बेचारा जेल भी गया है, मार भी खाया है।
जी।
और जो उसकी भूमिका, हम लोग तो कभी व्यक्तिगत रूप से उसे परिचित नहीं है, लेकिन जो उसकी भूमिका देखने सुनने को मिलता है उससे लगता है कि वो एक ईमानदार जो है सो आंदोलनकारी है। तो उसके नहीं रहने से फिर चार तारीख की तरह यह आंदोलन होगा या नहीं होगा, यह तो जो है सो समय बताएगा, तीस तारीख आएगा तब। लेकिन सबसे बड़ी बात जो है, हम बार बार कहते आ रहे हैं कि ये जो व्यक्ति आधारित ये आंदोलन है, यह अच्छी बात नहीं है। होना ये चाहिए था कि जो है सो आपको सिद्धांत और कार्यक्रम पर आधारित आंदोलन होना चाहिए था और एक लोकतांत्रिक रूप में संगठित छात्रों के बीच से ये आंदोलन होना चाहिए था। लेकिन जो है, चूँकि हम बार बार कहते आ रहे हैं कि देश का जो हमारा राजनीतिक तबका है वो इतना शातिर है, इतना चालू पुर्जा है कि वो जाति और धर्म का मुद्दा ला करके देश के हर एक आदमी को जो है सो जहरीला बना चुका है। उसका नतीजा है कि कोई भी व्यक्ति, चाहे छात्र हो या नौ या नौजवान हो या बुद्धिजीवी हो, वह एक मंच पर आ ही नहीं सकता है और और उसका जो अपना बुनियादी मुद्दा है उसको वो उठा ही नहीं पाता है और एक अच्छा खासा संगठन भी नहीं बना पाता है। तो यही वजह आप सोचिए कि नौ लाख छात्र और नौ लाख छात्र है जैसो आपको बीएसएससी में अप्लीकेंट है और आंदोलन करने के लिए कितना आता है, मुश्किल से दस हज़ार या बीस हज़ार आता होगा, उतना भी नहीं आता है।
उतना भी नहीं आता है सर। इस बार भी जो सुनने में आया कि पाँच हज़ार के आसपास छात्र थे।
तो जाहिर सी बात है आखिर ये कमजोरी क्या है, जबकि अगर व्यक्तिगत रूप से हर एक छात्र से पूछिए तो सब रो रहा है कि जो है भ्रष्टाचार है, हम लोग का नहीं होगा, हम लोग इतना मजबूरी से पढ़ते हैं, ये समस्या वो समस्या। लेकिन एक जगह एक संगठन बना करके वो आंदोलन नहीं कर सकता है, उसका जो बुनियादी मुद्दा है। लेकिन जाति धर्म
जबकि आंदोलन करने के लिए बिल्कुल आप शांतिपूर्ण आंदोलन कर सकते हैं, ये आपका अधिकार संविधान भी देता है।
तो जाहिर सी बात है, यह तो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद उन्नीस है वह तो लोकतांत्रिक तरीके से आंदोलन करने का पूरा छूट देता और यह मौलिक अधिकार है। और अगर आप जागरूक नहीं हैं, आंदोलन नहीं करते हैं लोकतांत्रिक तरीके से, तो आप एक सही नागरिक भी नहीं हैं।
नागरिक होने का मतलब केवल यह नहीं है कि एक हम जो है पाँच साल में आपको किसी एमएलए एमपी के चुनाव में जाके वोट दे दें मात्र और उसके बाद चुपचाप घर बैठ जाए। जबकि जो है निगरानी करना पड़ता है कि जो हमारी सरकार है या जो राजनीतिक दल है उसका आगे क्या भूमिका होता है, क्या वो जन विरोधी नीति नीति तो नहीं अपना रही है। लेकिन हम लोग जो है जाति और धर्म के मुद्दे पर इस तरह से एक दूसरे के खिलाफ हो गए हैं कि एकताबद्ध होने का कोई सवाल नहीं है। और उसी का नतीजा है कि सत्ता में जो भी राजनीतिक दल है वह जानती और समझती है कि जो है कोई अच्छा खासा आंदोलन हो नहीं सकता है। जब होगा नहीं तो फिर तो हमारी राजनीति चलती ही रहेगी और जब वोट आएगा तो फिर तो जाति धर्म के नाम पर जो है सो वोट हम ले ही लेंगे, तो आंदोलन सफल कहाँ से होगा। सबसे बड़ा जो है कारण है सरकार के नहीं मानने का, यही वजह है। अन्यथा जो है आप समझिए ना कि जो है ब्रिटेन का प्रधानमंत्री एक महीने में इस्तीफा दे देता है। वहाँ के लोगों में इतनी जागरूकता है कि वहाँ की अर्थव्यवस्था वो नहीं संभाल पाता है, जबकि वो आए वो जो है आई थी स्ट्रेस जो है आपको वहाँ के प्रधानमंत्री के देश की अर्थव्यवस्था को सुधार देंगे। एक महीने में नहीं सुधार पाई तो वहाँ ब्रिटेन की प्रधानमंत्री इस्तीफा दे के चली गई। और हमारे देश का जो है, हमारे देश की जो सरकार है या राज्य की जो सरकार है वो कितने वादों को भूल गई और क्या-क्या बोल करके सत्ता में <laughs> तो तोड़ने के लिए, लेकिन किसी के चेहरे पर थोड़ा सा आत्मग्लानि भी किसी राजनीतिक नेता के चेहरे पर आता है?
यहाँ तो वादा किया ही जाता है तोड़ने के लिए, तो
नहीं आता है। तो क्यों नहीं आता? ऐसा इसलिए नहीं आता है कि हम लोग सवाल नहीं पूछते हैं सरकार से। आपको याद होगा इसके पहले जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री इस्तीफा दी, उसके पहले जो बोरिस जॉनसन था प्रधानमंत्री, वो एक अस्पताल जो है सो पहुंचा था और अस्पताल जब पहुंचा तो कैंपस में ही वहां के नागरिकों ने उसे घेर लिया और बाजाबता उसे तीखा तीखा सवाल कर दिया। भला बताइए Bihar में हम हम लोग क्या इस, इस तरह के नागरिक हैं जो अपने मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री से सवाल पूछ सकें? संभव नहीं है।
यहाँ तो लोग सेल्फी लेने लगते हैं सर,
सेल्फी लेते हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि चूंकि जागरूकता नहीं है, हम लोग फॉलोअर बन गए हैं किसी राजनीतिक दल के या नेता के, हम लोग नागरिक नहीं हैं।
तो ऐसे में सर अभी जो स्थिति है, स्टूडेंट तो काफ़ी कंफ्यूज हैं कि अब वो पीटी की तैयारी करें, मेंस की तैयारी करें या आंदोलन करें। अब जो भी करें, मगर ये तो तय है सर कि जो आ, मांग है और जो हालात से दिख रहा है, तीनों सिटिंग कैंसिल होनी चाहिए।
देखिए, कैंसिल तो हो ही जाना चाहिए हर हालत में, भले ही दूसरी और तीसरी पाली में क्वेश्चन जो है क्वेश्चन आउट हुआ या नहीं हुआ, लेकिन एक धारणा तो समाज में बन गया, Bihar के लोगों में बन गया।
और खुद सर जब पहली सिटिंग में लीक हो गया प्रश्न और वो मीडिया में आ गया उसी समय, तो सेकंड सिटिंग और थर्ड सिटिंग की जो भी परीक्षा दे रहे होंगे अभ्यर्थी, वो कहीं ना कहीं मानसिक तौर से तो परेशान होंगे ही।
मानसिक रूप से तो टूट चुका होगा, मानसिक रूप से तो टूट ही चुका होगा, बेमन से जाकर के एग्जाम में अपियर हो हुआ होगा कि चलो जब आ गए हैं सेंटर पर तो दे देते हैं एग्ज़ाम।
तो दे देते हैं।
तो यहाँ हमारे कहने का मतलब था कि क्वेश्चन आउट हुआ या नहीं हुआ, अब ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि धारणा बन चुकी है Bihar में कि क्वेश्चन आउट हुआ है, और ये Bihar सरकार को या कर्मचारी चयन आयोग को इसमें शर्माने की ज़रूरत नहीं है। आप देखिए चौदह पंद्रह जनवरी को उत्तर प्रदेश में भी क्वेश्चन आउट हो गया, उसके पहले जो है सात आठ तारीख को भी क्वेश्चन जो है सो आउट हुआ था आपको मध्य प्रदेश में, उसके पहले तेईस चौबीस दिसंबर को राजस्थान में आउट हुआ था। तो ये क्वेश्चन तो विभिन्न राज्यों में आउट हो रहा है, तो इसमें शर्माने और प्रतिष्ठा का विषय बनाने की क्या आवश्यकता है। सवाल है कि आप जो है जनता के वोट से चुनाव जीत करके आए हैं, जनता ही जो है सो सर्वोपरि होती है, सार्वभौमिकता उसी में निहित होता है देश का। तो जनता मतलब कि यहाँ पर जनता के रूप में विद्यार्थी है, तो जब विद्यार्थी खुद कह रहा है कि भाई एग्ज़ाम मेरा कैंसिल करो, दोबारा हमारा एग्ज़ाम लो, तो एग्ज़ाम लेने में क्या दिक्कत है। और इसमें जो है हम बार बार बोल रहे हैं कि Bihar सरकार या कमीशन को लजाने, शर्माने या प्रतिष्ठा का विषय बनाने की ज़रूरत नहीं है। हमने कहा कि जैसे देखिए उत्तर प्रदेश में अपने पिछले साल जो है क्वेश्चन बेचा गया जैसे प्रिंटिंग प्रेस के मालिक के द्वारा, इस बार फिर चौदह पंद्रह तारीख को अपने उत्तर प्रदेश में इसी जनवरी में क्वेश्चन आउट हो गया है। उसके पहले आपको आठ नौ तारीख को मध्य प्रदेश में पटवारी का एग्ज़ाम हुआ, वहाँ का क्वेश्चन आउट हो गया। उसके पहले तेईस चौबीस दिसंबर को राजस्थान का में टीचर का एग्ज़ाम हुआ, वहाँ क्वेश्चन आउट हो गया। उसके पहले आपको पश्चिम बंगाल जाइए, वहाँ तो जैसो शिक्षक की नौकरी बेची गई, जिसके चलते शिक्षा मंत्री वहाँ का जेल गया। आपको गुजरात में बाईस बार क्वेश्चन आउट हो चुका है। उसके पहले फिर मान जो है सो मध्य प्रदेश में ही जो है सो व्यापम घोटाला हुआ। तो हर हर राज्य में ही तो हो रहा है, तो इसमें प्रतिष्ठा का विषय बनाने का क्या ज़रूरत है कि हमको लोग खराब बोलेगा। अरे खराब तब आपको बोलेगा जब आप क्वेश्चन या जब आप एग्ज़ाम रद्द नहीं कीजिएगा। अगर आप रद्द कर देते हैं तो लोगों का आप पर विश्वास होगा, और इसलिए हमको लगता है कि एग्ज़ाम रद्द होना चाहिए था। लेकिन जो अब सीन नज़र आ रहा उसको देखते हुए लगता है कि शायद ये लोग एग्ज़ाम कैंसिल करने में, रद्द करने में विश्वास नहीं कर रहा है या उस मूड में नहीं है। नहीं है तो वैसे हालत में अब आपने कहा कि लड़कों को क्या करना चाहिए, तो हमारे समझ से जिन लड़कों का काफ़ी अच्छा गया है पीटी का एग्ज़ाम, वो तो मेंस की तैयारी करें, और जिन लड़कों का बहुत अच्छा एग्ज़ाम नहीं गया है वो लड़के इन जो है सो जो इंटर लेवल का वैकेंसी आने वाला है उसकी तैयारी में लग जाएं, और आगे फिर अपना अगर मान लीजिए कैंसिल हो जाता है तो फिर अपना जो है पीटी की तैयारी करें, और नहीं तो उनके पास यही रास्ता, दूसरा कोई रास्ता नहीं।
तो फिर बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
तो।
अब ऐसे में ये तो सच्चाई है कि Bihar में जिस तरह से प्रश्न लीक हो रहे हैं, ये सिर्फ Bihar ही नहीं बल्कि देश के कई राज्यों में ऐसी घटनाएं लगातार हो रही हैं। ये हमारे देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है कि जब कोई कंपटीशन की परीक्षा हो और उस परीक्षा का प्रश्न लीक हो जाए तो कहीं ना कहीं ये भविष्य के लिए अच्छा नहीं है, ना हमारे देश के लिए ना हमारे छात्रों के लिए। ऐसे में ज़रूरत है कि सरकार आयोग पर नकेल कसे और आयोग इस बात पर ध्यान दे कि अगर वो कोई भी परीक्षा ले रही है तो परीक्षा का प्रश्न पत्र किसी भी हालत में लीक ना हो, साथ ही साथ पारदर्शिता के साथ परीक्षा संपन्न कराई जाए ताकि छात्रों का विश्वास आयोग पर और सरकार पर बना रहे। बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा वीडियो। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ ही साथ ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें।